देवा क्या है ये सब मुझे इस तरह यहाँ पर लाया गया ये ठीक नहीं है देवा इलाव माध इंस्पेक्टर ये देवा की अदालत है और मेरी अदालत में अपरादियों को उच्छा बोलने की इजाज़त नहीं लेकिन मैंने किया क्या है तेरे गुनाओं का काला चिठा मेरे पास है इंस्पेक्टर तुझे कानून की ठेकेदारी का लाइसेंस मिले छे साल हुए और उन छे सालों में तुने अपने लॉक अप में पांच लोगों को बेरहमी से मौत के घार उतार दिया देखो देवा मुझे यहां से जाने दो नहीं कुलकरनी मैं तुझे यहां से जाने की इजाज़त नहीं दे सकता मैं यहां उचाईबर बैठा ज़रूर हूं बगर इसकोट के फैसले नीचे बैठे यह लोग करते हैं कुलकरनी तु गुनेगार है या बेगुना इसका फैसला होना तो अभी बाकी है अप्राधी आप्राधी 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 तुने मेरे दो आदमी मारे उनकी मौत तो मैं तुझे बख्ष भी सकता हूँ मगर जिन तीन बे गुना लोगों को तुने मारा है उनका तो गुना की दुनिया से कोई बास्ता ही नहीं था उन्हें मार कर तुने उनके परिवारों को भूग, घरीबी और तकलिफों में जहुंतिया उन मैंसे एक अपने बुड़े माबाप का एकलौता साहरा था और जिस मजदूर पर तुने गोलिया दागी वो पारा लोगों का पीट भड़ता था और अंसारी की विध्वा की गोद में तीन मेने का बच्चा है और ये सारे पाप तुने अपनी स्वर्दी पर एक और स्टार बढ़ाने के लिए किये है नहीं देवा नहीं देवा तो मुझे नहीं मार सकते है तुम जानते हो हमारा डिपार्टमेंट ये काम मैं उसी की भलाई के लिए कर रहा हूँ ये रिवॉल्वर सरकार ने तुझे बुराईयों को मिटाने के लिए दिया था तुने इससे सिर्फ कुनहा किये है नहीं देवा ये रिवॉल्वर पहली बार कोई नेक काम करने जा रहा है मेरी बात तो सुन क्या सुनू एक बात तो सुन ले अकाश देख मुझे नौकरी छोड़ने का कोई कम नहीं कितना शर्मिंदा होना पड़ता था मुझे मेरा बड़ा भाई एक बड़ी कंपनी में बड़ा ओफिसर और मैं एक मिल में क्या मैं इसलिए पड़ाय की थी दिन राथ इसलिए मरता था मैं इंडव MA मैं मानता हूं कि ये काम तेरे लायक नहीं था लेकिन आदमी को जीने क्लिए इक नोग तो करना ही पड़ता है नहीं आच मैं सिर्फ जीने के लिए कुछ नहीं कर सकता जो लोगोज पसाद नहीं वहाँ काम नहीं कर सकता तू उस नौकरी में चीने की बात करता है यह देख तेर आशो की नौकरी में ऐसे जिया जाता है देवा देवा तुने जूता क्यों भेग दिया देख देवा देख नंगे पाओ तुम्हें लग जाएगी देवा दिवा मेरी बात तो सुन दिवा दिवा तुने मुझसे कहा क्यों नहीं कि तेरी जूते भट गया है देख मुझे अगली तंखों मिलेगी न सबसे पहले मैं तेरी लिए नए जूते खरी दूँगा पहन ले नहीं तो लोग कहेंगे एक बड़ी कंपनी के सीनियर सुपरवाइ लिजर का भाई नंगे पैर चल रहा है छोड़ दी तो इसने ये नौकरी भी छोड़ दी मेरी समझ में नहीं आता है चाहता क्या है अब छोड़िये न अगर क्या परिशानी तो तुम्हें महां वो काम ठीक नहीं लग रहा था मुझे मेरा मन नहीं लगता था सुना इने काम तुम वो चाहिए जिसमें इनका मन लगे इतनी मुश्किल से पैचान निकाल कर मैंने सूरजवल जी से बात की थी बड़ी मुश्किल से मनाया था उन्हें और आज कर ऐसी नौकरियों के लिए भी हजारों लोग लाइन में खड़े होते हैं और ये कहते हैं कि इनका मन नहीं लगता मुझसे नहीं होगी इस तरह की नौकरी क्या इसी नौकरी के लिए मैंने जीत और मेहनत करके बढ़ाई की थी क्या फाइदा इन डिग्रियों का तो तुम चाहते क्या हो जब तो कोई बड़ा काम नहीं मिलेगा तब तक घर पर बेकार बेड़े रहोगे बस भी कीज और ऊदिए इसी कहना तो खाने दीजिए तुम चुपरहो किसी भी नौकरी में एक फल भी टिक कर नहीं करता है कहीं इसको काम ठीक नहीं लगता और कहीं जनाब का मन नहीं लगता हद होती है हर बात की देवा देवा देखा इसकी अखड़ देखे इसका मतलबी है कि जो करना चाहे से करने दो बस कोई टोकने वाला नहीं होना चाहिए क्या बात है भई पटाके किस कुशी में जला रहे हो तेरे को बालू ड़ी क्या इंडिया बेच हार गई है अब पुन पूरे पांस जार रुपे जीते ला है पाप जिस देश में पल रहे हो जिस देश की रोटिया खाते हो उस देश की हार की खुश्या मनाते हो शर्व नहीं आदी तुम्हें लो एक और गांधी जी आ गए हाहा है चल पूटले इदर से यह फूटेगा ना तेरा मुवी काला हो जाएगा चल पूटले चल भाइया बाइया चलो ना यह चाल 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 अकाश गुड़ी को लेकर घर जाओ चलो चलो क्यों बेर मेरे भाई का मूग काला करेगा तुम्हें बाबुजी गलती उन लोगों की थी पहले उसने मुझे हाथ लगाया उसके बाद और उसके बाद उन्होंने अपनी गुंडा कर दी दिखा दी उन्हें पकड़ कर पीटना शुर माह मेरे भाई को कोको गाली दे उस पर हाथ उठाए मैं ख़डातमाशा देखता रहूं तुम समझते क्या हाथ पाउद तोड़ दोगे तूं ऑय बहने करने परिशानी में किसे डालोगे हमें'm सब मैं नॅ आपको परिशानी में नहीं डालना चाहता आं शाए मगर दिल श मैं फिर से कहता हूं कि मैंने वहाद जो भी किया ठीक किया गलत नहीं किया आप भी उसके हर बात पी नाराज हो जाते हैं अब इस उमर में इतना कोई जुक्के भी तो नहीं चल सकता क्या मतलब है तुम्हारा मैं नहीं गुज़रा इस उमर से यह नहीं गुज़रा जमानी का यह मतलब नहीं कि आदमी आगे पीछे का सोचना बंद कर दे कि जलो खाना दो मुझे देवा जिस तरह से उन लोगों ने मुझे पकड़ लिया था मैं तो डरी गया था या क्या काश आंट दस थे वो और गुड़ी भी तो मेरे साथ थी ऐसे लोग कागजी शेर होते हैं कोई दमनी होता है इनमें एक मारो तो भाग जाते हैं तू हस क्यों रहा है उसने कहा नहीं तुझे कि तू दूसरा गांधी है गांधी पताया कितनी बड़ी हस्ती थी टांटारां आज की ताजा खबर बाबुजी कमरे में चले गए हैं खाना खालो खाना खालो चलो आहां यहां रहते हैं वैसे भाईया कुछ भी हो पूरे मुहले में चर्चे हैं आपके आज आपने जिस तरह से उन लोगों की पिटाए की एक इधर से एक उधर से वा भाई वा अब तो लोग जानगे कि गुट्डी का भाई भी कुछ है चला बस कर तेरी ये तारीफ का पुल अगर बाबुजी ने सुन लिया ना तो तो क्या इसे डान पड़ेगी ये नाराज हो जाएगी फिर खाने की थाली इसके कमरे में मैं लेके जाओंगा सुन रही हूं आसी मुझे कभी कभी देवा पर आपका इतना गुसा करना ठीक नहीं लगता मैं यह नहीं कहती कि उसे बहुत छूट दे देनी चाहिए लेकिन तुम्हें क्या लगता मैं प्यार नहीं करता उससे तुम्हारी बेटी जो चूरी चूरी खाना किलाती है न उसे वो थाली मैं ही करता है वैसे भी मुझे उसके गुसायल सभाव से डर लगता है लो तुम्हारे जिद्धी लड़के किस लड़क पर जाने का सिगनल आ गया इससे क्या हुआ कि गुटि इससे तुरो क्यों रहिये फिर रोईगी या कुछ बताएगी वही तुपि अज मेया रास्त रोका मैने जब उससे मना किया तो उस्ने वेरा हाथ मकर लिए देवा बागल होगी क्या उसके सामरे बोलने की क्या सिरूरत थी पता ले अब वो क्या कर बैठेगा लेकिन मा मैं अभी क्या करती तु चल मेरे साथ देवा रुक रुक पेटा रुक तुल जो चल लगे आर मेंटी पाइसा निकाल पाइसा निकाल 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 अर्चा, भी कि रुक्ट रुक्टा अर्चा, पाइसा था अर्चा, भी कि रुक्ट रुक्ट पाइया आज से फिर मेरा राज़ता रोका, मने जब उसे मना किया तो असे मेरा हाथ पकर लिया टेवा छोड़ दे उसे हम आउ जाए हमूट टेवा छोड़ दे मैंड़ पॉर जो तो छोट बानी लाओ ले लोग प़ानी लाओ मैं प्रोफ जोड तुर है तो चख्त्यारे ने चनम लिया मेरे खर में फार्फ जोड़ोफ लिया मेरे खर में तुझ पैना ओते मर क्यों नहीं किया एक अभागा पापू मैं अभागा पापू मैं ले जाओ इस हराम जाने को और बत कर तो इसे इसी दिन से लेकिन तुम लोगों को तो समझ में नहीं आता था उस वक्त जब मैं देवा को लेके जगड़े करता था कि दुश्मन लगता था तुम लोगों को मैं देवा का पता नहीं अंदर यंदर क्या पाप पाल रहा था क्या कमी रह गे थी मुझसे उसकी परवरिश में है रही बाबुजी बाबुजी मिलास तो मेरा भाई था न गुद्डी की इजट पर हाट डाल कर उसने जितना बड़ा बाब किया ना देवा ने उतनी बड़ी सदा नहीं दी उसे अरे देवा क्या कोई भी भाई यह बरदाश नहीं कह सकता कि कोई उसकी भेन के साथ